आज हम जिस मूवी की बात कर रहे हैं वो 2021 में रिलीज़ हुई है, जिसका नाम है वर्थ ऑफ मैन। ये एक्शन, मिस्ट्री, सस्पेंस और थ्रिलर से भरी मूवी है। चलिए मूवी की एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हमें दो लोगों को दिखाया जाता है जो कि पैसों से भरे बैग को एक ट्रक में रखकर वहाँ से ले जा रहे होते हैं, पर थोड़ा आगे जाने के बाद उनके ट्रक पर कुछ चोर अचानक से हमला कर देते हैं। फिर वो उनकी गाड़ी का दरवाज़ा तोड़कर दोनों गार्ड्स को ज़बरदस्ती गाड़ी से बाहर निकालते हैं और सारे बैग्स को गाड़ी से निकालना शुरू कर देते हैं। पीछे से हमें आवाज़ सुनाई देती है कि एक चोर ने उन दोनों गार्ड्स को शूट कर दिया है और साथ ही उन्होंने कुछ सिविलियंस पर भी गोली चला दी है। अब सीन शिफ्ट होता है और हमें फोर्टिगो सिक्योरिटी का ऑफिस दिखाया जाता है, जहां पर हमारे लीड एक्टर, जिनका नाम पैट्रिक हिल है, वो यहां पर जॉब के लिए इंटरव्यू देने के लिए आए होते हैं। यहां पर ये सिक्योरिटी गार्ड की जॉब के लिए आए हुए हैं। हिल का इंटरव्यू सिक्योरिटी के सुपीरियर टेडी देख रहे होते हैं। अब टेडी उन्हें ये बताते हैं कि तुम्हारा प्रोफाइल तो बहुत अच्छा है, तुम्हारी अप्रोच ऑरेंज डेल्टा सिक्योरिटी ने की है, जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ी बात थी। टेडी पैट्रिक को बताता है कि इस जॉब में जान जाने का खतरा है, लेकिन पैट्रिक फिर भी इस जॉब के लिए हाँ कर देता है और वो फिर बुलेट से आके मिलता है। पैट्रिक का नाम पैट्रिक हिल्स होता है, तो बुलेट उसे कहता है आज से वो उसे एच बुलाएगा। अब बुलेट उसे बताता है कि अब उसे यहाँ पर जॉब करने के लिए कुछ टेस्ट देने होंगे, जिसमें उसकी मेंटल और फिज़िकल स्ट्रेंथ चेक की जाएगी और उसे एटलीस्ट सेवेंटी परसेंट स्कोर करना होगा यहाँ जॉब पाने के लिए। और फाइनली उसे सेवेंटी परसेंट स्कोर के साथ यहाँ जॉब मिल जाती है। अब हमें बताया जाता है कि फोर्टिगो कंपनी का असली काम कसीनो, क्लब्स, प्राइवेट बैंक्स, इन सभी से कैश लेकर उसे अपने सेफ हाउस में रखना और वहाँ से उसे दूसरी जगह ले जाना, इसीलिए यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड्स की नीड होती है। मूवी की स्टार्टिंग में चोरों ने जिस ट्रक को लूटा था वो भी इसी कंपनी का था। आज एच की जॉब का पहला दिन था। आज एच, बुलेट और डेव तीनों एक साथ मिलकर एक लोकेशन से पैसे लेने जा रहे थे। तब डेव उसे बताता है कि जिस दिन चोरी हुई थी उस दिन ट्रक उसे ड्राइव करना था, पर रात को ज़्यादा दारू पी लेने की वजह से वो अगले दिन ड्राइव करने के लिए जॉब पर नहीं आ पाया। अब जिस जगह से इन्हें पैसे लेने थे वहाँ से ये पैसे लेकर अपने सेफ हाउस में वापस आ जाते हैं। अब सभी लोग आज क्लब जाने वाले थे, तभी वो एच को भी अपने साथ चलने के लिए पूछते हैं। एच भी वहाँ खड़ा होकर पहले सभी के I cards को काफ़ी देर तक घूरता है, फिर चुपचाप अपना I card रखकर उनके साथ वहाँ से जाने के लिए तैयार हो जाता है। अब एच सबके कार्डों को ऐसे क्यों देख रहा था ये हमें आगे पता चलेगा। अब सभी लोग क्लब में पहुँच जाते हैं और वहाँ मस्ती करते हैं। तभी एक आदमी एच से आकर उसके बारे में पूछता है, पर एच उसे नज़रअंदाज करता है और कुछ नहीं बताता। सब उसके ऐसे बर्ताव से हैरान थे क्योंकि किसी को भी नहीं पता था एच पहले क्या काम करता था। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां पर एच की टीम को 20 मिलियन रुपीज़ लेने के लिए भेजा जाता है। अब बुलेट पैसे लेने अकेला जाता है और तभी उसे कुछ गुंडे पकड़ लेते हैं। अब वो वहाँ पर उनकी गाड़ी को लूटने की कोशिश करते हैं, तो एच बुलेट की मदद करने के लिए गाड़ी वहीं लेकर चले जाते हैं। चोर एच से कहते हैं कि वो अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोले और सारे बैग पीछे वाली गाड़ी में डालना शुरू करें। एच उनकी बात को मानते हुए ऐसा करना शुरू कर देता है और एक बैग नीचे गिर जाता है, जिसे एक चोर गाड़ी से उतरकर उठाने की कोशिश करता है। तभी एच चोरों को शूट करना शुरू कर देता है और ये एक परफेक्ट हेड शॉट होता है, जिसे देखकर वहाँ बुलेट भी हैरान था, क्योंकि उसने अपनी प्रैक्टिस में सिर्फ सेवेंटी परसेंट स्कोर किया था और जबकि यहाँ उसका शॉट परफेक्ट हेड शॉट था। और यहाँ वो एक चोर को ज़िंदा पकड़कर उससे पूछताछ करता है, लेकिन वो नहीं बताता तो वो उसे वहीं मारकर चला जाता है। और हमें दिखाया जाता है कि वो बाकी चोरों का मास्क उठाकर उनका चेहरा देखने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसे वो नहीं मिला जो शायद वो ढूंढ रहा था। अब फोर्टिगो के ऑफिस का सीन दिखाया जाता है, जहां कुछ एजेंट्स एच से पूछताछ करते हैं कि सेवेंटी परसेंट स्कोर करने के बावजूद भी फील्ड पर तुमने इतना अच्छा परफॉर्म कैसे किया, जिस पर एच कहता है कि हम तीनों की जान खतरे में थी और मुझे उस समय जो समझ आया मैंने वो किया और इसी की वजह से हम सबकी जान बच गई। वो लोग एच को फ्री कर देते हैं। अब टेडी एच से कहता है कि क्यों ना तुम दो चार दिन की छुट्टी लेकर आराम से रेस्ट करो, तो एच उन्हें मना करता है और वहाँ पर फोर्टिको के हेड आ जाते हैं जो कि मना करते हैं कि अगर एच काम पे आना चाहता है तो हमें उसे सपोर्ट करना चाहिए। आफ्टर ऑल एच हमारे एजेंसी का हीरो है और इसी से सभी लोग मोटिवेट होंगे। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है वो एजेंट अपने हेड से बात कर रहे हैं जिसका नाम किंग है, और वो बताते हैं कि हमने कंफर्म किया है कि वो आदमी पैट्रिक ही है, जिस पर किंग उन्हें कहता है कि अभी पैट्रिक की आईडी रिवील मत करना। अब हमें एक लेडी दिखाई जाती है जिसका नाम क्रिस्टीना है। वो एच को एक ऑटोप्सी रिपोर्ट देती है। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां बुलेट और एच गाड़ी लेकर जा रहे होते हैं और कुछ गुंडे उनके ऊपर हमला कर देते हैं। वो उनकी गाड़ी के ऊपर काले रंग का कुछ लिक्विड फेंकते हैं जिससे उनका विजन ब्लॉक हो सके। अब उनकी गाड़ी के अंदर वो धुआं फैला देते हैं जिससे उन्हें मजबूरी में दरवाज़ा खोलकर बाहर आना ही पड़ेगा। और जब एच गाड़ी से बाहर आता है और चोर उसके चेहरे को देखते हैं तो ऐसा लगता है जैसे उन्होंने कोई डेविल देख लिया हो। वो बिना पैसा लिए वहाँ से रफू चक्कर हो जाते हैं और ये सब वहाँ पर बुलेट भी देखता है जो कि दंग रह जाता है। अब ये बात जब इनके ऑफिस में पता चलती है तो है टेडी इसके बारे में एच से पूछता है, लेकिन लेकिन वो इतना कहता है कि शायद आज उनका दिन अच्छा था। अब हमें एक पास की स्टोरी दिखाई जाती है कि आखिर ये एच है कौन। एच का पूरा नाम पैट्रिक हिल्स है और वो अपने बेटे से मिलने आया होता है जिसका नाम डगलस है। उसकी वाइफ उसके किसी रिस्की काम की वजह से उससे नाराज़ है। अब वो दोनों मछली पकड़ने के लिए वहाँ से जा रहे होते हैं। तभी डगलस कहता है कि उसे हैमबर्गर खाना है और वो एक सेफ़ हाउस के पास है जहाँ पर वो बहुत अच्छा मिलता है। तो एच उसके लिए वो बर्गर लेने चला जाता है और डगलस को गाड़ी में बैठने के लिए कहता है। तभी वो चोर जो हमें मूवी के स्टार्टिंग में दिखाए गए थे, जो चोरी कर रहे थे, वहाँ पर जिन सिविलियंस को उन्होंने गोली मारी थी उनमें से एक डगलस था। और जब एच ने उनकी आवाज़ सुनी तो वो उसकी तरफ दौड़ कर आया, लेकिन उसने उसे भी गोली मार दी। एच ने उस चोर का चेहरा तो देख लिया था, लेकिन डगलस उसी समय मर चुका था।
अब एच को हॉस्पिटल में भर्ती करवाया जाता है और जब वो ठीक होता है तो फोर्टिको की कंपनी में जाकर एज अ गार्ड ज्वाइन होता है, क्योंकि उसे पता चल जाता है कि ऐसी चोरी के पीछे किसी अंदर वाले का ही हाथ है। अब एच उसी आदमी को ढूंढ रहा है जिसके थ्रू वो उस चोर तक पहुंच सकेगा जिसने उसके बेटे को मारा था। अब एच ने अपने आदमियों को भी इस काम में लगाया हुआ था और उन्हें लिस्ट के अकॉर्डिंग सभी आदमियों से पूछताछ करनी थी, लेकिन उन्हें इस बारे में कुछ पता नहीं चल पा रहा था। तब क्रिस्टीना, जिसने एच की फेक आईडी बनाई थी, जिससे उसने ये बताया कि वो 25 सालों से यूरोप में काम कर रहा था और ऑरेंज डेल्टा सिक्योरिटी से भी इसने ही एच की अप्रोच लगवाई थी। अब एच किंग से मिलता हुआ दिखाया जाता है, जो उसे ये बोलता है कि मैं सिर्फ अपने बच्चे के कातिलों को ढूंढ रहा हूँ। अब सीन शिफ्ट होता है जहाँ हम उन चोरों को देखते हैं जिन्होंने उस ट्रक से चोरी की थी जिसमें एच के बेटे की मौत हुई थी। अब वो सभी लोग बैठकर बात कर रहे होते हैं कि अब हम उस ट्रक से दोबारा चोरी क्यों नहीं करते। तो उनका लीडर बोलता है कि अभी हमें हमारे आदमी ने मना किया है। इनके लीडर का नाम जैक्सन होता है और ये है जेन, इसी ने एच के बेटे को मारा था। अब इनका जो आदमी जो फोर्टिको कंपनी में काम कर रहा है उसने इन्हें टिप दी है और इस बार इन्होंने प्लान बनाया है पूरे के पूरे फोर्टिको के वॉल्ट को लूटने का। फोर्टिको के वॉल्ट में इस बार 180 मिलियन डॉलर्स आने वाले हैं। ये इनकी अब तक की सबसे बड़ी चोरी होने वाली है। दूसरी तरफ टेडी भी अपने सभी गार्ड्स को बहुत संभल कर काम करने के लिए कह रहा होता है, क्योंकि इस बार इनके वॉल्ट में सबसे ज़्यादा अमाउंट आने वाला था, तो इसीलिए सभी को बहुत ज़्यादा टेंशन थी और सभी को अपने आप को प्रिपेयर रखना था। यहाँ दूसरी तरफ जैक्सन जेन को उसके आलीशान घर को देखकर काफ़ी बातें सुनाता है, क्योंकि अगर उसकी ऐसी हरकतें रही तो इन लोगों को कोई भी पकड़ सकता है कि ये चोरी के पैसे से इतनी आलीशान ज़िंदगी जी रहे हैं। अभी तो साफ देखा जा सकता था कि जैक्सन की बातें जेन को कुछ खास पसंद नहीं आ रही थी। अब फाइनली वो दिन आ गया जिस दिन इन्हें चोरी को अंजाम देना है। अब बुलेट एच को बताता है कि वो ऐसे लोगों के लिए काम करता है जो गाड़ियों को लूटने का काम करते हैं। ये बस उन्हें गाड़ियों की लोकेशन बताता है, बाकी सारा काम वो करते हैं और लास्ट में बुलेट को उसका शेयर मिल जाता है। बुलेट एच को उसका साथ देने के लिए कहता है और एच भी उन कातिल को पकड़ने के लिए उसका साथ देने के लिए खुशी खुशी तैयार हो जाता है। अब वो सब एक गोडाउन में पहुंचते हैं जहाँ पर वो चोर इनका इंतज़ार कर रहे होते हैं। वो पहले तो एच के हाथ बांधते हैं और फिर गाड़ी में जाकर सारे बैठ जाते हैं ताकि वॉल्ट पे पहुंचने के बाद वो उन पे अंदर से ही हमला कर सकें। अब सारी गाड़ियां पहले ही वॉल्ट में पहुंच चुकी होती हैं। अब बुलेट भी चोरों को लेकर वहां पहुंच चुका था। अब चोरों ने बुलेट के सर पर बंदूक रखकर उससे दरवाज़ा खुलवाया, जिससे सबको ये लगे कि बुलेट को ज़बरदस्ती यहाँ पर लाया गया है और इन दोनों पर कोई शक ना करे। चोरों ने टेडी को और जेरी को वॉल्ट के एक लॉकर रूम में बंद कर दिया था और गन पॉइंट पर उन पर निशाना बनाए रखा और सारे वॉल्ट को जल्दी से जल्दी खाली करने का ऑर्डर दिया। सिक्योरिटी वालों ने उन पर बंदूक तानी, पर बुलेट के सर पर बंदूक देखकर उन्हें अपने हथियार डालने पड़े। लेकिन जॉन ने सिक्योरिटी अलार्म बजा दिया था, जिससे सारे गार्ड्स ने इन चोरों पर फायरिंग शुरू कर दी और इसी में दोनों दोनों साइड के लोग मरने लगे। अब ऐसे में स्वाट टीम भी अपने काम के लिए निकल चुकी थी और चोरों के पास सिर्फ आठ मिनट थे यहाँ से निकलने के लिए। अब दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि एच को भी चोरों ने बंदी बना रखा था और गार्ड्स के साथ फायरिंग में एच ने मौका पाकर अपने आप को फ्री किया और गार्ड्स को मारना शुरू किया।
एच ने टेडी और जेरी को भी छुड़ा लिया, लेकिन उन्हें ये बताना भूल गया कि बुलेट उन चोरों के साथ ही मिला हुआ है। अब उसने उनमें से ही एक चोर के कपड़े पहन लिए और एक दूसरे चोर के ऊपर गन पॉइंट पर रख के उससे उसका हेलमेट उतरवाया और ये चेक किया कि क्या ये जेन है, लेकिन जब वो नहीं मिला तो उसने उसे भी मारकर वहाँ से आगे निकल गया। अब यहाँ जेरी को बुलेट के बारे में नहीं पता था, तो वो उसकी मदद करने के लिए जैसे ही बाहर निकला तो बुलेट ने उसे भी शूट करके वहीं मार दिया। इस सारी लड़ाई में एच भी काफ़ी ज़्यादा घायल हो चुका था और वो अपने सामने जेन को पैसों से भरा ट्रक ले जाते हुए देख लेता है। उस ट्रक में जैक्सन और बुलेट भी थे। जैक्सन की काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब हो चुकी थी क्योंकि उसे गहरी चोट लगी थी, लेकिन जेन उसका मौके का फ़ायदा उठाकर उसे वहीं मार देता है और बुलेट को बताता है कि जैक्सन की तबीयत ज़्यादा ख़राब थी इसलिए वो मर गया। लेकिन बुलेट को उस पर शक होता है और वो उसे मारने की जैसे ही प्लानिंग करता है, इससे पहले जेन उसे आकर मार देता है और यहाँ पर वो सारा पैसा लेकर अकेले ही भाग जाता है। अब सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि केन अपने घर पे अपने पैसों के साथ बड़े आराम से बैठा है और उसे लग रहा है कि अब वो जीत चुका है, लेकिन तभी उसे आवाज़ सुनाई देती है कि एक एक फ़ोन रिंग कर रहा है, लेकिन ये उसका फ़ोन नहीं है। और जब वो देखता है तो वो आवाज़ आ रही थी पैसों से भरे बैग में। ये फ़ोन एच का होता है जो उसने चोरी से पहले पैसे वाले बैग में डाल दिया था और अब उसी के ज़रिए ये इसके घर तक पहुंच चुका है। अब एच उसे अपने बेटे की ऑटोप्सी रिपोर्ट देता है और उसे पढ़ने के लिए कहता है। तो वो पढ़ता है दो बुलेट लेफ्ट लंग में, एक बुलेट हार्ट में, एक बुलेट लीवर में। और जब वो ये सब पढ़ता है तो वो कहता है ये मुझे क्यों बता रहे हो, तो एच उसे कहता है ज़रा इससे पलट के देखो और उस लड़के की फ़ोटो देखो जो इसमें है। और अब केन को याद आता है कि ये तो वही आदमी जिससे उसने उस दिन शूट किया था और वो लड़का इसका बेटा था और ये आज मुझसे उसकी मौत का बदला लेने आया है। तभी एच उसे शूट करता है, दो बुलेट उसके लेफ्ट लंग में, एक बुलेट उसके हार्ट में, एक बुलेट उसके लीवर में, जैसे उसने उसके बेटे को मारा था। अब फाइनली एच ने अपने बेटे की मौत का बदला उसके कातिल से ले लिया था और अब वो आज़ाद था और अब वो वहाँ से जाने लगता है। तभी वहाँ पर किंग आता है और वो किंग को बोलता है कि पूरे 180 मिलियन डॉलर्स अंदर रखे हैं और तुम उन्हें फोर्टिको कंपनी को वापस दे सकते हो, मैंने अपने बेटे की मौत का बदला ले लिया है। तब किंग उससे कहता है कि जेन का मर्डर केस वो संभाल लेगा। और अब हमें दिखाया जाता है कि एच वहाँ से अपनी गाड़ी में बैठकर चला जाता है और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है। अब आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी आप comment में ज़रूर बताइएगा। पर्सनली मुझे ये मूवी बहुत अच्छी लगी थी, इसमें काफ़ी अच्छा सस्पेंस था। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Hope you like the video.